दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्या फ्यूचर्स की ट्रेडिंग ऑप्शंस बाइंग की ट्रेडिंग से ज़्यादा पैसा दे सकती है या ज़्यादा एक्यूरेसी दे सकती है। ऐसा दोस्तों कहने का मेरा मेन रीज़न ये है क्योंकि हाल ही में हमें एक ट्वीट मिला था, जो ज़ेरोधा के CEO हैं नितिन कमात, उन्होंने एक ट्वीट करा था जिसके अंदर वो बात कर रहे थे जो STT government ने इंक्रीज़ करा है, साथ ही साथ में STT increase होने की वजह से जो फ्यूचर्स पे ट्रेड करना काफ़ी महंगा हो चुका है, और वो जो महंगा हो चुका है ट्रेड करना उसकी वजह से वो ये कह रहे हैं कि काफ़ी लोग फ्यूचर से ऑप्शंस बाइंग के अंदर शिफ्ट हो सकते हैं। और जबकि उनका कहना ये है कि फ्यूचर्स के अंदर जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो 50% के आसपास होती है और ऑप्शंस बाइंग में लगभग 10% ही लोग पैसा कमा पाते हैं और विनिंग प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम होती है। तो यह दोस्तों नितिन कमात साहब का कहना है जो है CEO Zerodha के। तो हम आज की वीडियो में ये प्रूफ करने में लगेंगे क्या रियलिटी में ऐसा है, क्या फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर जो 50% ये कह रहे हैं क्या ये विनिंग प्रोबेबिलिटी हो सकती है। एक स्ट्रेटजी, एक सिंपल intraday की स्ट्रेटजी बैक टेस्ट करके देखेंगे कितनी विनिंग प्रोबेबिलिटी आ रही है और सेम स्ट्रेटजी को हम फ्यूचर पे भी लगा करके देखेंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों बेसिकली ये डिस्कस करने वाले कंपैरिजन है क्या फ्यूचर ट्रेडिंग ऑप्शंस बाइंग से ज़्यादा एक्यूरेसी दे सकती है, और ज़्यादा एक्यूरेसी का मतलब ये है कि प्रॉफिटेबल होने के आपके ज़्यादा चांसेस। तो इसके ऊपर दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं और समझते हैं कि कौन जीतता है, फ्यूचर या ऑप्शंस। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. तो सबसे पहले दोस्तों नॉर्मली मैं यहाँ समझाने की कोशिश करता हूँ कि किसके अंदर विनिंग प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो सकती है, उसके बारे में यहाँ समझेंगे। प्लस उसके बाद मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताऊंगा, वो स्ट्रेटजी को हम बैक टेस्ट करेंगे सिर्फ ये देखने के लिए क्या फ्यूचर्स के अंदर ज़्यादा एक्यूरेसी आ रही है या ऑप्शंस बाइंग के अंदर ज़्यादा एक्यूरेसी आ रही है। तो ये कंपैरिजन उस स्ट्रेटजी से हमें पता लग जाएगा, उसका बैक टेस्ट मैं दिखाऊंगा प्रैक्टिकल कि किसके अंदर कितना पैसा बन रहा है, एक एक लॉट के ऊपर पूरा बैक टेस्ट करेंगे। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं normally future and options buying के अंदर क्या विनिंग प्रोबेबिलिटी होती है। मान लेते हैं, देखिए दोस्तों मैं निफ्टी पे कोई ट्रेड लेता हूँ, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है कि निफ्टी आज के दिन ऊपर जाएगा, ठीक है। तो मैंने एक एनालिसिस करी, चाहे मैंने टेक्निकल यूज़ करा, चाहे मैंने फंडामेंटल यूज़ करा, चाहे मैंने न्यूज़ देखी, कुछ भी करा। अगर मैं फ्यूचर का कोई ट्रेड लेता हूँ, मान लेते हैं कि निफ्टी चल रहा है 24,000 के लेवल पे चल रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकती है, तो मैं क्या करूँगा, मान लेते हैं कि मैंने एक फ्यूचर बाय कर लिया, ठीक है। अगर मैंने फ्यूचर यहाँ बाय कर लिया तो यहाँ मैंने विन होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वैसे नॉर्मली अगर हम देखें तो विन होने की जो प्रोबेबिलिटी यहाँ पर रहेगी वो रहेगी 50%। क्यों? क्योंकि या तो मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। तो अगर मार्केट ऊपर गया तो उतना ही पैसा मुझे मिलेगा और मार्केट अगर नीचे गया तो उतना ही नुकसान मुझे होगा। तो फ्यूचर ट्रेडिंग में होता क्या है, जितना मार्केट ऊपर बढ़ेगा उतना ही पैसा मिलेगा, यानी अनलिमिटेड। मार्केट जितना मर्जी ऊपर बढ़ जाए उतना पैसा मिलेगा और मार्केट जितना नीचे गिरेगा उतना ही मुझे नुकसान होगा। तो यहाँ पर अनलिमिटेड नुकसान नीचे की तरफ होता है और अनलिमिटेड ही प्रॉफिट ऊपर की तरफ होता है। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो विनिंग प्रोबेबिलिटी होती है वो 50% होती है, क्योंकि अगर आप एक कॉइन को फ्लिप करते हैं टॉस के लिए तो अगर आप उसको 100 बार या 500 बार या 1000 बार फ्लिप करेंगे तो आपको 50-50% ही हेड या टेल मिलेगा। शुरुआत में हो सकता है हेड ज़्यादा मिल सकते हैं, शुरुआत में हो सकता है टेल ज़्यादा मिल सकते हैं, लेकिन अगर आप उसको 1000 बार कॉइन को फ्लिप करेंगे तो जो यहाँ पर जो एक्यूरेसी आएगी वो दोनों की 50-50% के आसपास ही आएगी। सेम कॉन्सेप्ट ही फ्यूचर में काम करता है, या तो मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, तो मेरे विन होने की प्रोबेबिलिटी 50% है। लेकिन अगर हम ऑप्शंस बाइंग की बात करें तो ऑप्शंस बाइंग में होता क्या है, ऑप्शंस बाइंग में सिनेरियो थोड़ा सा चेंज होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो ट्रेड हो रहा है वो प्रीमियम के ऊपर ट्रेड हो रहा है। अब प्रीमियम बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, और ऑप्शंस बाइंग में एक प्रॉब्लम क्या होती है, प्रीमियम कम होता रहता है। अब जरा समझते हैं मार्केट में क्या हो सकता है। मान लेते हैं कि 24,000 पर आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, तो आपने क्या करा, आपने एक ऑप्शन बाय कर लिया, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, एक ऑप्शन यहाँ पर बाय कर लूंगा, मुझे ऐसा लगता है मार्केट यहाँ पर ऊपर जाएगा, ठीक है। अब मार्केट मान लेते हैं, अब यहाँ पर देखिए तीन चीजें हो सकती है मार्केट के अंदर। क्या हो सकती है, या तो मार्केट ऊपर जाएगा, या मार्केट एक जगह पर रुका रहेगा, या मार्केट नीचे चले जाएगा। तो अगर इन तीन सिनेरियो को मैं 100% में से डिवाइड कर दूं तो यहाँ पर फिगर आती है 33 33 33, ठीक है। तो ऊपर जाने के चांसेस कितने हैं, 33%, यहाँ रुके रहने के चांसेस कितने हैं, 33%, और नीचे जाने के चांसेस कितने हैं, 33%। तो अगर आप ऑप्शन बाय कर रहे हैं तो ऑप्शंस बाइंग में हमें प्रॉफिट तभी होगा जब मार्केट ऊपर जाएगा, क्योंकि अगर मार्केट ऊपर नहीं गया तो मार्केट का जो प्रीमियम है, जो ऑप्शन का प्रीमियम है, वो धीरे धीरे कम हो जाता है और उसका हमें नुकसान हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें नुकसान होने के चांसेस है अगर मार्केट एक जगह रुका रहा, और मार्केट नीचे चला गया तब भी नुकसान होने के चांसेस है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों हम बात करें तो आपके विन होने की जो प्रोबेबिलिटी है ऑप्शंस बाइंग में वो 33% होती है, और आपके नुकसान होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो 66 या 67% होती है 100% में से। अब आप कहेंगे जी ये सेम सिनेरियो आपने यहाँ क्यों नहीं लिया? ये सेम सिनेरियो मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं लिया क्योंकि अगर फ्यूचर के अंदर मार्केट वहीं की वहीं रुका रहता है तो आप नो प्रॉफिट नो लॉस में निकल जाते हैं, आपको नुकसान नहीं होता है क्योंकि इसके अंदर प्रीमियम डिके नहीं हो रहा है।
राइट। तो यहाँ पर क्या है, मार्केट ऊपर जाएगा तो पैसा बनेगा, मार्केट नीचे जाएगा तो नुकसान हो जाएगा। यह सीधा हिसाब होता है फ्यूचर में, लेकिन ऑप्शंस बाइंग में चीजें डिफरेंट हो जाती है। तो हमें यहाँ पर यह पता लग रहा है बाय डिफॉल्ट कि अगर आप फ्यूचर का कोई ट्रेड लेते हैं तो वहां पर विनिंग प्रोबेबिलिटी आपकी 50% है, और अगर आप ऑप्शंस बाइंग का कोई ट्रेड लेते हैं तो आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी 33% है। ऑब्वियसली फ्यूचर्स की जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी हाई हमें यहाँ पर दिखाई देती है, राइट। अब ये जो है एक स्ट्रेटेजी के ऊपर लगाकर देखते हैं और बैक टेस्ट देखते हैं कि रियलिटी में ऐसा है या नहीं है, क्या ये विनिंग प्रोबेबिलिटी फ्यूचर की ज़्यादा आएगी या नहीं आएगी, इसको दोस्तों प्रैक्टिकली चेक करते हैं। तो ये दोस्तों स्ट्रेटेजी है। स्ट्रेटेजी के लिए हमने यहाँ पर यूज़ करा है super trend indicator. Super trend indicator by default 7:3 वाला सेटिंग वाला अगर आप अपने चार्ट के ऊपर लगाते हैं तो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। तो यहाँ पर जो स्ट्रेटेजी के रूल है कुछ इस तरीके के हैं। अब ये जो स्ट्रेटेजी है सिर्फ कंपैरिजन करने के लिए कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे अगर हम कंपेयर करें तो क्या विनिंग प्रोबेबिलिटी आती है, क्या पैसा ये बनाकर देगा, क्या फ्यूचर बाइंग बनाकर देगा, क्या ऑप्शन बाइंग बनाकर देगा। सिर्फ यहीं तक ही इस स्ट्रेटेजी को लेना है। चलिए अब यहाँ पर देखिए सुपर ट्रेंड है। अब सुपर ट्रेंड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हम सिंपल सी चीज़ क्या कर रहे हैं कि टाइम फ्रेम हमारा जो टाइम फ्रेम रहेगा वो रहेगा 5 मिनट का, ठीक है। यहाँ पर हम सिर्फ ओनली बाय करेंगे, ओनली बाय यानी लॉन्ग, लॉन्ग मतलब बुलिश का ट्रेड लेंगे बस ओनली। तो जब भी ट्रेड मिलेगा या तो कॉल बाय होगा या फ्यूचर बाय होगा। कब बाय होगा, बहुत सिंपल है। मार्केट अगर ओपन होती है, देखिए intraday की स्ट्रेटेजी है, मार्केट ओपन हुई, हमें सिर्फ यह देखना है कि मार्केट की जब ओपनिंग हुई है तो जो मार्केट की फर्स्ट कैंडल की क्लोजिंग है, यानी 5 मिनट की जो फर्स्ट कैंडल की क्लोजिंग है वो अगर सुपर ट्रेंड के ऊपर है, वो अगर सुपर ट्रेंड के ऊपर है तो बाय करेंगे। और एग्जिट कब करेंगे, एग्जिट तब करेंगे जब मार्केट सुपर ट्रेंड के नीचे आ जाएगी। तो जब भी मार्केट सुपर ट्रेंड के नीचे आ जाएगी तब हम एग्जिट करेंगे, यानी स्टॉप लॉस लेंगे। चाहे स्टॉप लॉस आ रहा हो चाहे प्रॉफिट आ रहा हो, सिर्फ एक ही बार दिन में एक काम करना है और उसके बाद दूसरा ट्रेड नहीं लेना है। यानी सुपर ट्रेंड के ऊपर मार्केट है ओपनिंग में, जब भी ओपन हुई अगर वो ऊपर है तो बाय, बाय करने के बाद सेल तब करेंगे जब वो सुपर ट्रेंड के नीचे चली जाएगी। अगर पूरे दिन सुपर ट्रेंड के ऊपर ही रही तो पूरे दिन का मुनाफा लेंगे। अगर वो सुपर ट्रेंड के नीचे थोड़ी देर बाद आ गई तो जितना भी नुकसान होगा वो लॉस लेकर के बाहर हो जाएंगे। तो यहाँ पर इस स्ट्रेटेजी की खास बात यह है कि दिन में आप एक ही ट्रेड ले रहे हैं, ओवर ट्रेड आप नहीं करेंगे, intraday की स्ट्रेटेजी है। दूसरी इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर है एक लिमिटेड लॉस, यानी सुपर ट्रेंड के नीचे जब भी मार्केट आ जाएगा सिर्फ उतना ही नुकसान लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना। और प्रॉफिट कमाने का जो पोटेंशियल है इसके अंदर वो ज़्यादा है। यानी मार्केट आज के दिन 2% ऊपर जाता है निफ्टी तो पूरे 2% का प्रॉफिट आप ले सकते हैं। अगर निफ्टी 3% ऊपर जाता है तो पूरे 3% का प्रॉफिट आपको मिलेगा। तो ये दोस्तों इसके अंदर एडवांटेज है। तो 5 मिनट का टाइम फ्रेम है, मुझे उम्मीद है स्ट्रेटेजी आपको समझ में आ गई है। अब इस स्ट्रेटेजी को हम बैक टेस्ट करके जो रिजल्ट है वो आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। बैक टेस्ट हमने कर लिया है। अब एक एक क्वार्टर का आप रिजल्ट देखना, पूरे एक साल का रिजल्ट है, 3-3 महीने का मैंने रिजल्ट करा हुआ है, 4 स्लाइडें हैं, तो एक एक करके देखना ताकि आपको समझ में आए कि ऑप्शन बाइंग ने कितने पैसे दिए और फ्यूचर बाइंग ने कितने पैसे दिए। तो ये दोस्तों पहला बैक टेस्ट का रिजल्ट मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। ये जो बैक टेस्ट का रिजल्ट है ये 3 जुलाई 2023 से 30 सितंबर 2023 का है, 3 महीने का बैक टेस्ट है। सेम स्ट्रेटेजी को हमने इंप्लीमेंट करा। मार्केट ओपन होते ही मार्केट ने ये देखा क्या वो सुपर ट्रेंड के ऊपर है, पहली जो कैंडल है वो सुपर ट्रेंड के ऊपर है। जब भी कोई भी कैंडल सुपर ट्रेंड के ऊपर जाएगी, हायर देन रहेगी, वैसे ही बाय किया जाएगा ऑप्शंस को और फ्यूचर को भी। और अगर सुपर ट्रेंड के नीचे आ गई तो एग्जिट करेंगे, और पूरे दिन अगर सुपर ट्रेंड के ऊपर रही तो 3:15 3:20 पे स्ट्रेटेजी एग्जिट करेंगे, चाहे प्रॉफिट आ रहा हो चाहे नुकसान आ रहा हो। तो यहाँ पर देखिए दो कॉन्ट्रैक्ट लिए हैं। पहला जो कॉन्ट्रैक्ट है दोस्तों ये वाला है, ये है कॉल एट the money की कॉल है, एटीएम की कॉल यहाँ बाय करी है। और ये जो एटीएम की कॉल बाय करी है ये वीकली एक्सपायरी की बाय करी है, ठीक है, वीकली एक्सपायरी की कॉल बाय करेंगे जब भी सिग्नल मिलेगा। दूसरा देखिए करंट मंथ का जो फ्यूचर है वो यहाँ पर बाय किया है, तो फ्यूचर करंट मंथ का, क्योंकि वीकली फ्यूचर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये स्ट्रेटेजी है। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, लगभग 7 ट्रेड मिले हैं यहाँ पर, लगभग 7 ट्रेड मिले हैं और इन 7 ट्रेड के अंदर आप देखिए सिर्फ 25 ट्रेड ही विनिंग में गए हैं और 35 ट्रेड यहाँ लॉस में गए हैं। तो वही दोस्तों जो मैंने आपको 33% के आसपास की फिगर बताई थी, वही 33-40% की एक्यूरेसी यहाँ दिख रही है, यानी 40% की यहाँ एक्यूरेसी आई है, विनिंग प्रोबेबिलिटी जो 40% आया है, जिसके अंदर देखिए आपको 14,900 रुपये, लगभग 15,000 रुपये का प्रॉफिट हुआ। अभी इसके अंदर से ट्रेडिंग चार्जेस, गवर्नमेंट के चार्जेस, ब्रोकरेजेस नहीं काटे हैं, वो अगर काट लेंगे तो ऑब्वियसली ये कम हो जाएगा। तो 60 ट्रेड है, 60 ट्रेड में अगर आप 40 काट भी लेंगे लगभग 6,000 रुपये के आसपास कट जाना चाहिए मेरे हिसाब से। 6,000 रुपये अगर माइनस कर लोगे तो 9,000 रुपये के आसपास का ये प्रॉफिट होगा। अगर आप यहाँ फ्यूचर का ट्रेड देख रहे हैं तो फ्यूचर में देखिए 57 टोटल ट्रेड मिले हैं और 57 में से देखिए 28 विनिंग में गए हैं, 29 लॉस में गए हैं। तो यहाँ पर देखिए 50% की एक्यूरेसी आ गई, विनिंग जो ट्रेड है वो 50% है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि फ्यूचर के अंदर हमेशा विनिंग परसेंटेज ज़्यादा रहेगी ऑप्शंस बाइंग के कंपैरिजन में, तो वो आपको यहाँ पर दिख रहा है। प्लस इसने पैसे भी ज़्यादा बना करके दिए है, एक ही लॉट पे ट्रेड हो रहा है, ये भी एक लॉट पे ट्रेड हो रहा है, ये भी एक लॉट पे ट्रेड हो रहा है, बस दोनों में डिफरेंस क्या है, इसका डेल्टा 100% है। डेल्टा 100% का मतलब ये होता है कि अगर निफ्टी 100 पॉइंट्स ऊपर भागेगा तो ये 100 पॉइंट्स का प्रॉफिट आपको देगा, लेकिन ऑप्शंस 100 पॉइंट्स का नहीं देगा, क्योंकि ये आपको देगा 60 या 70 पॉइंट्स का प्रॉफिट, क्योंकि इसका डेल्टा जो होता है वो होता है 50। तो 50 अगर डेल्टा है तो वो उतना कम भागेगा। तो ये दोनों में कंपैरिजन है, लेकिन ये नुकसान भी ज़्यादा देगा। अगर मार्केट नीचे गया तो ये नुकसान भी ज़्यादा देगा, ये नुकसान कम देगा। तो दोनों ही बातें हैं। तो फिलहाल हम देखें तो यहाँ पर एक लॉट के हिसाब से इसने ज़्यादा पैसा बना करके दिया और इसकी विनिंग जो ट्रेड थे वो भी ज़्यादा थे। 28 ट्रेड इसके विनिंग थे और 29 ट्रेड इसके लॉस में थे, राइट। अब ये क्वार्टर हमने देख लिया, अगला क्वार्टर देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। अब ये दोस्तों अगला क्वार्टर है, इसकी जो बैक टेस्टिंग है 3 अक्टूबर 2023 से 31 दिसंबर 2023 तक का ये रिजल्ट है, यानी अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। और इसके अंदर आप देखेंगे ये जो कॉल वाला है, कॉल के अंदर 53 ट्रेड्स मिले हैं। 53 ट्रेड्स में देखिए 21 इसमें देखिए विनिंग में है, लॉस में 32 है और यहाँ पर फिर लगभग 40% के आसपास की एक्यूरेसी आ रही है, फिर 40% की एक्यूरेसी आ रही है। लेकिन अगर आप ये फ्यूचर वाला देखेंगे, ये फ्यूचर वाला जो कॉन्ट्रैक्ट है इसके अंदर 51 ट्रेड मिले हैं, इसमें देखिए 26 विनिंग में है और 25 लॉस में है। इसके अंदर देखिए 51% की एक्यूरेसी आई है, यानी जो विनिंग ट्रेड है वो अभी भी फ्यूचर के अंदर ज़्यादा आपको दिखाई दे रहे हैं। अब ये वाला दोस्तों जो क्वार्टर है इसकी जो बैक टेस्टिंग है ये 2 जनवरी 2024 से 31 मार्च 2024 तक की बैक टेस्टिंग है। अब यहाँ पर देखिए, ये देखिए 56 ट्रेड मिले और 56 ट्रेड में से सिर्फ 19 ट्रेड ही प्रॉफिटेबल थे, 37 लॉस में थे। तो इससे हमें पता लगता है कि यहाँ पर रही 35% की एक्यूरेसी ऑप्शंस बाइंग में। ये ऑप्शंस बाइंग है ऊपर वाला, इसमें 35% की एक्यूरेसी रही। ये दोस्तों फ्यूचर वाला है, फ्यूचर में अगर आप देखेंगे तो 53 ट्रेड्स थे जिसमें से 24 प्रॉफिटेबल थे, 29 लॉस में थे। यहाँ पर दोस्तों जो एक्यूरेसी रही वो 45% के आसपास रही। अभी भी इसके अंदर 10% ज़्यादा है ऑप्शंस बाइंग से, और पैसे यहाँ पर देखिए लगभग दोनों ने बराबर ही बनाकर दिए, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों ये पता लग रहा है कि हर क्वार्टर के अंदर फ्यूचर ज़्यादा एक्यूरेसी दे रहा है। अब लास्ट वाला क्वार्टर एक बार और देख लेते हैं। ये दोस्तों बैक टेस्टिंग 2 अप्रैल 2024 से 30 जून 2024 तक की है, 3 महीने की बैक टेस्टिंग है। यहाँ पर देखिए 56 ट्रेड्स मिले थे, ऊपर ऑप्शंस बाइंग है। 56 ट्रेड में से आप देखिए कि 21 विन थे, 35 पे नुकसान हुआ। तो यहाँ दोस्तों जो विनिंग ट्रेड जो परसेंटेज है वो लगभग यहाँ पर 35 या 37% के आसपास होगी। और अगर यहाँ पर आप फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट देखें, नीचे फ्यूचर का कॉन्ट्रैक्ट है, 54 ट्रेड थे, 54 ट्रेड में से 29 प्रॉफिट में है, 25 ही लॉस में है। और इसके अंदर आप देखेंगे जो विनिंग यहाँ पर हुई है वो 55% के आसपास हुई है।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये ज़रूर पता लग गया कि फ्यूचर्स ट्रेड के अंदर ज़्यादा एक्यूरेसी मिल सकती है कंपेयर करें अगर हम ऑप्शंस बाइंग की। लेकिन दोस्तों जो भी रिटेलर्स ऑप्शंस बाइंग करते हैं उनकी दोस्तों मजबूरी है, वो जानबूझ के नहीं करना चाहते। हर कोई मार्केट के अंदर पैसा कमाना चाहता है। अब जो रिटेलर आ रहा है, अब ऑप्शंस अगर आपको लेने हैं, ऑप्शंस बाइंग करनी है, तो यहाँ पर आपको 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000 रुपये में ऑप्शंस मिल जाते हैं। एट the money का ट्रेड भी आपको लेना है तो 5-10 हज़ार रुपये में एट the money का ट्रेड्स हो जाते हैं। लेकिन आपको अगर फ्यूचर के अंदर वही लॉट लेना हो तो वहाँ आपको कैपिटल चाहिए 80,000, 90,000, 1 लाख की दोस्तों कैपिटल चाहिए। तो यह रिटेलर जानबूझ के ऑप्शन बाइंग नहीं करना चाहता, उसकी मजबूरी है कि उसके पास कैपिटल कम है। अगर उसके पास कैपिटल ज़्यादा हो और उसको पता है कि मुझे फ्यूचर के अंदर ज़्यादा बेनिफिट आ सकता है तो वो ऑब्वियसली फ्यूचर का ट्रेड लेगा, लेकिन उसकी मजबूरी है कि कैपिटल ज़्यादा नहीं है तो उसको ऑप्शंस बाइंग करनी पड़ रही है। फिलहाल दोस्तों ये वीडियो एक अवेयरनेस वीडियो थी जिसके अंदर हमने आपको ये बताने की कोशिश करी, यस you future buying के अंदर ज़्यादा एक्यूरेसी मिल सकती है और ऑप्शंस बाइंग के अंदर एक्यूरेसी कम मिलती है, लेकिन उसके अंदर लॉस भी एक लिमिटेड ही होता है। तो अगर आप चीज़ों को सही से मैनेज करें तो पैसा तो दोनों चीज़ों में बनाया जा सकता है, लेकिन फ्यूचर में पैसा बनाना ऑप्शंस बाइंग के कंपैरिजन में ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी वाला हो सकता है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में। वीडियो वाइंड अप करने से पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके लिए जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों हमने लॉन्च करा है intraday trading का एक कोर्स, जिसके अंदर हमने बात करी साइकोलॉजी की, रियलिस्टिक टारगेट की, कुछ प्रूवन सेटअप्स की जो बड़े बड़े ट्रेडर काफ़ी सालों से यूज़ करते हुए आ रहे हैं। साथ में बैक टेस्टिंग हम आपको दिखाएंगे और ये सब कुछ आपको मिल जाएगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको कोई पैसा हमें नहीं देना है। बस इसके लिए छोटी सी कंडीशंस है, छोटे से काम हम आपसे करवा रहे हैं, वो ये है कि अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि ये कोर्स सिर्फ हमने लॉन्च करा है अपने सब्सक्राइबर्स के लिए। और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना ताकि नई वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। साथ में फ्यूचर एंड ऑप्शंस को लेकर के आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इस वीडियो के अंदर जो बताया गया इसमें आपकी क्या थिंकिंग है। साथ में दोस्तों हमने कमेंट बॉक्स के अंदर एक फॉर्म दिया है, गूगल फॉर्म दिया है कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको क्लिक करके फिल करके भेज दीजिए। कुछ दिन के अंदर हम आपको ईमेल कर देंगे वो कोर्स, जिसको आप वॉच करके एंजॉय कर सकते हैं और intraday trading के बारे में कुछ प्रूवन सेटअप्स और साइकोलॉजी के बारे में सीख सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना और किसी को भी पैसा नहीं देना है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।